हेलो दोस्तों तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल navyboy में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, यदि आप जीपी रेटिंग कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके eligibility क्या है और आपके मार्कशीट में कितना नंबर रहना चाहिए, पासिंग मार्क कौन से विषय में कितना रहना चाहिए तो आपका एडमिशन हो सकता है। तो हम इसी विषय पे आज बात करेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, क्योंकि वीडियो में मैं अपने तरफ से कुछ नहीं बताऊंगा। मैं किसी एक इंस्टीट्यूट का खोलूँगा साइट और उस पर दिखाऊंगा कि डीजी अप्रूव्ड कॉलेज का किसी, किसी साइट खोलूँगा और उस पर दिखाऊंगा कि उस पर eligibility के लिए आपको क्या-क्या चाहिए। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में और आइए देखते हैं, क्योंकि मैं अपने तरफ से बताऊंगा तो उतना ठीक नहीं रहेगा। और जो डीजी अप्रूव्ड कॉलेज हैं तो वो देख के मैं वो जो eligibility के लिए लिखा हुआ है कि क्या-क्या चाहिए आपको और कितना रहना चाहिए, तो आपको सही सही पूरा मालूम चलेगा। तो आइए चलते हैं आपको लेके अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे और दिखाते हैं। तो फाइनली आप देख सकते हैं हम अपने होम स्क्रीन पे आ चुके हैं और आपको दिखा रहे हैं सर्च करके। तो हम यहाँ पे किसी डीजी अप्रूव्ड कॉलेज का नाम नोट करेंगे। तो डीजी अप्रूव्ड में बहुत सारे कॉलेज हैं जो हम इसमें नाम डालेंगे और डीजी अप्रूव्ड के डीजी शिपिंग की तरफ से जो eligibility होना चाहिए वो पूरा दिखा देगा। तो मैं मैट्रिक का डाल लेता हूँ, सॉरी मैट्रिक का छोड़िए, मैं T C M T college है कोलकाता में, ये डीजी अप्रूव्ड कॉलेज है, इसका डाल लेता हूँ। और देख सकते हैं पेज खुल के ओपन हो गया। मैं इसको रूट कर लेता हूँ ताकि यूट्यूब पे अच्छे से दिखाई देगा। अब हम आ, आ जाते हैं नीचे में। नीचे में देख सकते हैं यहाँ पे Trident college of marine technology है। तो ये नीचे में देख सकते हैं कोर्स, कोर्स के बारे में, अबाउट कोर्स के बारे में इसमें दिखाएगा। तो कोर्स पे हम क्लिक कर लेते हैं और ये सा-, ये पेज खुल के ओपन हो गया। देख सकते हैं T C M T college का जो ड्रेस है यहाँ पे वो दिखाई, दिखाई दे रहा है आपको, बच्चे लोग पहने हुए हैं। और यहाँ पे होम कोर्स ये देख सकते हैं, जीपी रेटिंग, जीपीआर यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है। eligibility, eligibility क्या होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट में ए लिखा है passed tenth requirement examination from a recognised board with aggregate चालीस परसेंट मार्क होना चाहिए। आपका हाई स्कूल में पूरा मिला के चालीस परसेंट मार्क रहना चाहिए, उससे कम रहेगा तो आपका जीपी रेटिंग में एडमिशन नहीं हो, हो पाएगा। या उसके बाद आईटीआई आपका दो साल पास रहना चाहिए, या passed in two years ITI course from government approved institute. Government approved institute से आपका आईटीआई पास रहना चाहिए और इसमें मिनिमम पचास परसेंट मार्क रहना चाहिए, तभी आपका जीपी रेटिंग में एडमिशन हो पाएगा। यदि टेंथ में चालीस मा-, चालीस परसेंट मार्क नहीं है तो आपको आईटीआई यदि आपने किया है तो उसमें पचास परसेंट मार्क होना चाहिए और वो गवर्नमेंट अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट से पास होना चाहिए। उसके बाद हम नीचे में आ जाते हैं, बी देख सकते हैं, the candidate must have secure minimum चालीस percent mark in English language in tenth standard. तो इसमें बताया जा रहा है कि जो आप हाई स्कूल पास किए हैं तो उसमें इंग्लिश में चालीस परसेंट से ज़्यादा मार्क रहना चाहिए, चालीस परसेंट से ऊपर मार्क रहने चाहिए। चालीस परसेंट भी रहेगा तो हो जाएगा, लेकिन उससे कम रहेगा, थर्टी नाइन भी रहेगा तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा जीपी रेटिंग कोर्स में। और नीचे देख सकते हैं age limit, age limit between seventy point five seventeen point five to twenty five years. तो एज लिमिट है साढ़े सत्रह बोल सकते हैं, साढ़े सत्रह से पच्चीस वर्ष के बीच में आपका एज रहना चाहिए। पच्चीस से ऊपर रहेगा तो भी जीपी रेटिंग कोर्स नहीं कर पाएंगे आप, और सत्रह से सत्रह साल तक रहेगा तो भी नहीं कर, कर सकते हैं, साढ़े सत्रह साल रहना चाहिए। और उसके बाद देख सकते हैं आप, यदि आप डिप्लोमा किए हैं, यदि आप डिप्लोमा किए हैं तो सत्रह से सत्ताईस साल, दो साल आपको अधिक चांस मिलते हैं करने के लिए जीपी रेटिंग कोर्स में। दो साल अधिक हो सकता है यदि आपने डिप्लोमा किया है तो सत्ताईस तक का एज हो जाएगा, फिर भी आपका एडमिशन हो जाएगा। और ये देख सकते हैं ड्यूरेशन, ड्यूरेशन हो सक ड्यूरेशन है इसका सिक्स मंथ। तो जो जीपी रेटिंग कोर्स का ड्यूरेशन टाइम होता है वो सिक्स मंथ का होता है। और इनटेक ये चालीस कैंडिडेट पर बैच, तो ये T C M T college का है, चालीस कैंडिडेट मतलब चालीस बच्चों का एडमिशन होता है हर बैच में। और course commencement first January and first July, ये एक साल में दो बैच चलते हैं इस कॉलेज में। फर्स्ट जनवरी से एक बैच फर्स्ट जनवरी से स्टार्ट होता है और दूसरा फर्स्ट जुलाई से। तो दोनों बैच में आप किसी में भी एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद नीचे में ये सब कॉलेज के अलग-अलग कोर्स के बारे में दिखाए गए हैं, ये देख सकते हैं आप। S T S D S D course है, उसके बाद एस टी सी डब्ल्यू का पूरा कोर्स है, सी डी आई एस, ये सब छोड़ देते हैं। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। यदि आपको भी इस कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आप एडमिशन ले सकते हैं, या हम यहाँ पे नंबर देते हैं, आप हमसे भी बात कर सकते हैं, थोड़ा बहुत जानकारी लेना हो तो, क्योंकि थोड़ा बहुत जानकारी मैं दे ही सकता हूँ। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। बाय बाय, मिलते हैं दूसरे वीडियो में नए जानकारी के साथ। और यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कीजिए। और क्योंकि मैं merchant Navy से रिलेटेड वीडियो अपने इस यूट्यूब चैनल पे डालते रहता हूँ। बस।